तो जैसा कि आप सभी को थंबनेल से पता हो ही गया होगा कि मैं इसमें आप सभी को यहाँ पर बिहार में जो free laptop yojana शुरुआत हुई है, जिसका मैं संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ कि किनको किनको यहाँ पर फ्री में laptop मिलेगा और laptop मिलने के लिए योग्यता क्या होना चाहिए, साथ ही साथ में यहाँ पर laptop कहाँ पर मिलेगा और किसके द्वारा मिलेगा, इसका मैं संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल आप सभी को अच्छा लगेगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है यहाँ पर ऑनलाइन प्रोसेस डॉट कॉम। तो यहाँ पर मैं ऑनलाइन प्रोसेस डॉट कॉम यहाँ पर सर्च कर लिया हूँ। इसका link मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यहाँ पर आपको सरकारी जॉब से रिलेटेड, साथ ही साथ में साइबर कैफ़े अगर चलाते हो तो उनके लिए यहाँ पर बहुत सारे अपडेट दिया जाता है। साथ ही साथ में स्टूडेंट के लिए यहाँ पर अपडेट बिहार के लिए दिया जाता है। तो चलिए यहाँ पर मैं ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर डेस्कटॉप मोड कर लेंगे। सबसे पहले डेस्कटॉप मोड करने से आपको सर्विस अच्छी तरह से यहाँ पर प्रोवाइड होगा, यानी कि दिखाई देगा। और इसके बाद यहाँ पर आप सारा जानकारी यहाँ पर देख पाएंगे। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बताया हूँ यहाँ पर free laptop yojana के बारे में कि यहाँ पर free laptop yojana कैसे मिलेगा, इसका अपडेट इसमें दिया गया है। यहाँ पर आएंगे और नीचे आने स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ लेटेस्ट अपडेट में आएंगे और लेटेस्ट में अपडेट में आने के बाद यहाँ थोड़ा सा नीचे आएंगे इस अपडेट वाले में और यहाँ पर लिखा हुआ है सेकेंड नंबर पर यहाँ पर bihar free laptop yojana। अगर सेकेंड नंबर पर नहीं मिलेगा तो आप नीचे भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सर्विस हमेशा अपडेट जो जो नया नया सर्विस आता है उसका अपडेट हमेशा होते रहता है। तो इस वाले वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर सेकेंड में लिखा है bihar free laptop yojana online apply, तो इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको पेज इस तरह से कुछ ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर इसको कट कर लेना है, विज्ञापन आएगा तो इसको विज्ञापन को कट कर लेना है। और कट करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दिया गया है कि कैसे कैसे आपको laptop मिलेगा, इसमें क्या क्या आपको करना होगा। तो यहाँ पर बताया गया है, थोड़ा सा नीचे और आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आप पूरी तरह से जानकारी देख पाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है नेम ऑफ स्कीम, यहाँ bihar free laptop yojana, post का नाम है free laptop yojana। Vacancy apply कर सकते हैं, टेंथ पास और ट्वेल्थ पास स्टूडेंट इसमें कर सकते हैं। बेनिफिट होगा इसमें, इस योजना का लाभ है कि आपको laptop फ्री में मिलेगा। सेशन यहाँ 2022 का चल रहा है, स्टेट स्टार्टिंग डेट है फरवरी से स्टार्ट हो गया है। इसका लास्ट डेट इसका अभी जारी नहीं किया गया है। हेल्पलाइन नंबर ये है, आप हेल्पलाइन नंबर अधिक जानकारी अगर लेना चाहते हैं, अगर हमसे संतुष्ट नहीं होंगे या इस पर जो पोस्ट दिया गया है उस पर से आप संतुष्ट नहीं होते, इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप बात कर सकते हैं। या तो Official Website यहाँ से दिया गया, इस सब जाके वेबसाइट पर आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। साथ ही साथ में ऑनलाइन करने के लिए आपको अगर वीडियो चाहिए तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसके लिए मैं एक आपको स्पेशल वीडियो बना दूंगा जहां से आप ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर नीचे आ जाते हैं और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको लिया गया है कि bihar free laptop yojana क्या है। यहाँ पर लिखा है यह योजना बिहार सरकार ने शुरू की है और यह योजना उन छात्रों के लिए है जो दसवीं और बारहवीं कक्षा में अच्छे अंक से उत्तीर्ण होकर कुशल युवा प्रशिक्षण में एडमिशन लेने वाले हैं। यानी कुशल युवा प्रशिक्षण कहने का मतलब कि एक कंप्यूटर बेस यहाँ पर चलाया जाता है, हर एक ज़िला में, हर एक प्रखंड में यहाँ पर चलाया जाता है कुशल युवा योजना, जहाँ कंप्यूटर सिखाया जाता है सभी को। ऐसे छात्र छात्र छात्रों को निःशुल्क laptop वितरण किया जाने वाला है, परंतु यह निःशुल्क laptop प्राप्त करने के लिए आपको इस योजना के लिए आवेदन करना भी बेहतर बेहद ज़रूरी है। जब आप आवेदन करेंगे तभी आपको यह laptop मिल जाएगा। तो आवेदन करने के लिए आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा इसका ऑनलाइन करने के लिए कैसे ऑनलाइन किया जाता है। यहाँ पर जैसे ही आवेदन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी आपके बाद, उसके बाद लाभार्थी छात्रों को लिस्ट जारी कर दी जाएगी और उसी अनुसार laptop वितरण किया जाएगा। तो यदि आप इस योजना के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन करने से पहले आपको इस योजना की पात्रता जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैं आपको इसमें सारा डिटेल बताता हूँ। और आगे के यहाँ पर लिखा है bihar free laptop yojana की पात्रता क्या है। इसमें बहुत सारे छात्र ऐसे छात्र ऐसे सोच रहे होंगे कि योजना के सभी छात्रों के लिए, परंतु ऐसा नहीं है कि क्योंकि आप फ्री में laptop तभी मिलेगा जब आप इस योजना की पात्रता पूरी करते हैं, यानी कि आपके पास इसके योग्यता होना चाहिए इसके लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले योग्यता क्या क्या है इसमें देखेंगे। सबसे पहले तो आपको इस योजना के आवेदन करने के लिए आपको बिहार का छात्र होना चाहिए, केवल बिहार के छात्र ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बिहार के छात्र ने बिहार से किसी मान्यता प्राप्त संस्थान शिक्षा प्राप्त की हो, यानी कि बिहार बोर्ड या किसी संस्था से, यानी कि बिहार का हो। बीपीएल परिवार छात्र के आवेदन में हेतु पात्र होंगे, यानी कि बीपीएल में नाम होगा। सिर्फ कक्षा दसवीं और बारहवीं छात्र ही आवेदन कर सकते हैं। इसमें छात्रों यहाँ पर लिखेंगे छात्रों के आवेदन दसवीं और बारहवीं उत्तीर्ण करने के बाद कुशल युवा प्रशिक्षण में एडमिशन ले लिया हो। साथ ही साथ में तो आप इस योजना की पात्रता जान चुके हैं कि लेकिन कि इस योजना के आवेदन करते समय आपके कुछ दस्तावेज जरूरी हुआ। जैसे दस्तावेज के लिए यहाँ पर क्या क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे। पहले तो आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, कौशल प्रशिक्षण प्रमाण पत्र होना चाहिए, साथ ही साथ में दसवीं और बारहवीं के मार्कशीट होना चाहिए और मोबाइल नंबर एक। तो यहाँ पर आपको निवास प्रमाण पत्र बनाने के लिए एक मैं वीडियो बना दिया हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से आप वीडियो आप देख सकते हैं और घर बैठे आप आवासीय प्रमाण पत्र बना सकते हैं। और कई कई स्टूडेंट ऐसे भी सोच रहे हो कि आप अगर अगर laptop अगर कुशल युवा योजना से अगर मिलता है तो क्या हम उसमें अदर काम कर सकते हैं कि नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, उसमें आप कुशल युवा योजना जो होगा उसका भी वर्क कर सकते हैं, साथ में आपका जो भी पर्सनल काम होगा आप पर्सनल काम भी यूज़ कर सकते हैं उसमें। इसके बाद आप नीचे आने के बाद यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर link दिया गया है, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर अप्लाई करने के लिए आपको वीडियो चाहिए कि कैसे अप्लाई किया जाता है उसका कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं उसका आप एक वीडियो बनाऊंगा जहाँ से आप अप्लाई घर बैठे कर सकते हैं। यहाँ पर आप सारा जानकारी दिया गया है, आप अधिक जानकारी के लिए यहाँ पर इस पोस्ट के अनुसार आप पूरी तरह से रीड कर लेंगे। अगर इससे संतुष्ट नहीं है तो आप हेल्पलाइन नंबर पर बात करेंगे या तो Official Website पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तो तब तक के लिए धन्यवाद।